ओके जी तो इन दिस वीडियो हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने लगे हैं जो अक्सर एग्जाम्स के अंदर आ जाता है कि आप ड्रॉ करें, लेबल करें ब्रेन की superior lateral and inferior medial surface की ब्लड सप्लाई। तो ये वहाँ पे आपको यही डायग्राम जो है वो ड्रॉ करनी पड़ेंगी। उससे पहले मैं ज़रा कुछ आपको ना डायमेंशंस बता देती हूँ कि हमारा सेरिब्रल हेमिस्फीयर किस तरह से बड़ा होता है। तो आप कंसीडर करें कि ये दो दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर हैं और दरमियान में कॉर्पस कैलोसम के थ्रू ये दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर एक साथ कनेक्टेड हैं। हम क्या करेंगे, एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर को अलग कर लेंगे, मैंने इसको सेपरेट कर लिया। अब इसकी ज़रा हम डायमेंशन देख लेते हैं किस तरह से होता है। इसके पहले हम तीन बॉर्डर्स देखते हैं, बिल्कुल जैसे मेरी फिस्ट है ना, बिल्कुल वैसे ही इसके बॉर्डर्स होंगे। तो ये इसका सुपीरियो मीडियल बॉर्डर है, ठीक है। ये मीडियल सरफेस थी ना, यहाँ से वो कनेक्टेड है दूसरे सेरेब्रल हेमिस्फीयर के साथ, तो ये मीडियल सरफेस है। यहाँ पे ये सुपीरियो मीडियल बॉर्डर है। अगर हम नीचे से देखें तो इसके दो बॉर्डर्स हमें नज़र आ रहे हैं। एक इसका है हमें इन्फीरियो मीडियल बॉर्डर नज़र जो कि मीडियल की तरफ है, और दूसरा है इन्फीरियो लैटरल बॉर्डर। तो तीन बॉर्डर हो गए, एक हमारे पास सुपीरियो मीडियल बॉर्डर हो गया, दूसरा हमारे पास हो गया इंफीरियो मीडियल, और थर्ड वन हमारे पास हो गया इंफीरियो लैटरल बॉर्डर। तीन बॉर्डर हो जाते हैं। ये तीन बॉर्डर जो हैं ब्रेन को तीन सरफेसेस के अंदर जो है वो कन्वर्ट कर देते हैं। एक जो कि हमारे सुपीरियो मीडियल बॉर्डर और यहाँ से इंफीरियो लैटरल बॉर्डर के दरमियान है, इस सरफेस को हम सुपीरियो लैटरल सरफेस बोलते हैं, ठीक है। ये सारी सरफेस हमारी क्या होगी, सुपीरियो लैटरल सरफेस होगी। उसके बाद सुपीरियो मीडियल बॉर्डर और इंफीरियो मीडियल बॉर्डर के दरमियान ये वाली जो सरफेस है, इस सरफेस को हम बोलेंगे मीडियल सरफेस। और ये ये जो दो बॉर्डर के दरमियान है हमारा superior medial, inferior medial and inferior lateral के दरमियान इस वाली सरफेस को, ये वाली सरफेस को हम क्या बोलेंगे, इंफीरियर सरफेस। तो इस तरह से तीन बॉर्डर जो है हमारे ब्रेन जो एक सेरेब्रल हेमिस्फीयर है उसको तीन सरफेस के अंदर कन्वर्ट कर देती हैं। एक होती है सुपीरियर लैटरल, एक होती है मीडियल और एक होती है हमारी इंफीरियर सरफेस, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके बाद जो हम ज़रा पोल्स की बात कर लेते हैं। ब्रेन के जो है तीन पोल्स होंगे। यहाँ पे आपको फिस्ट से मेरे नज़र आ रहा होगा, एक होता है फ्रंटल पोल, ठीक है, ये हमें फ्रंटल पोल नज़र आ रहा है। एक नीचे ये आपको नज़र आ रहा है टेम्पोरल पोल, ठीक है, टेम्पोरल पोल। उसके बाद पोस्टीरियरली यहाँ पर क्या होगा, हमारा ऑसिपिटल पोल होगा। तो तीन पोल्स होते हैं, फ्रंटल पोल, ऑसिपिटल पोल और टेम्पोरल टेम्पोरल पोल। इसके अलावा ये मैंने आपको बता दिया था कि हमारे चार लोब्स होते हैं मेजरली। एक होता है हमारा फ्रंटल लोब, एक होता है पैराइटल लोब, एक होता है ऑसिपिटल और नीचे की तरफ होता है हमारा टेम्पोरल लोब। इसके अलावा एक हमारा इंस इंसुलर लोब भी होता है, जिसे हम इंसुलर कॉर्टेक्स बोलते हैं, वो भी होता है एक। लेकिन बहरहाल ये चार जो होते हैं हमारे मेन होते हैं। अब हमने जो करना डायमेंशन बताने का मेन मकसद था कि मैं आपको ब्लड सप्लाई को समझा सकूँ कि किस तरह से ये वाली जो मैंने डायग्राम बनाई हुई है ना, ये मीडियल सरफेस की डायग्राम है ये वाली, और ये जो डायग्राम बनाई हुई है ये हमारी सुपीरो लैटरल सरफेस की है, ठीक है। मैं यहाँ पर मैंशन कर देती हूँ, ये है हमारी सुपीरो लैटरल सरफेस की और ये जो है हमारी इन्फीरियो मीडियल की। जो ये वाली चीज़ थी ना, हम इसको ज़रा इस तरह से देख के करें कि यहाँ पे मीडियल सरफेस भी आ जाए और इंफीरियर सरफेस भी। तो ये है हमारी इन्फीरो मीडियल सरफेस की, तो पहले हम जो है superior लेटरल सरफेस से शुरू करते हैं, ठीक है। सुपीरियर लेटरल, अब ब्लड सप्लाई को बताने की बारी है। पिछली वीडियो के अंदर मैं आपको बताया था कि किस तरह से posterior cerebral artery branch होती है हमारी basiler artery की टर्मिनल ब्रांचेज होती हैं, और जो एंटीरियर और middle cerebral artery है वो internal carotid की होती है। तो एक्चुअली होता क्या है, ये दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर ऐसे पड़े होते हैं, तो दरमियान के अंदर जो है दो internal carotid artery आती हैं। दो internal carotid जो आती है ना, एक देती है हमारी middle cerebral artery, और middle cerebral artery जो होती है वो कैसे रन करती है मैं आपको बता रही हूँ एग्जैक्टली। ये जो हमारा ऊपर जो है हमारा फ्रंटल लोब है और नीचे टेम्पोरल लोब, फ्रंटल और टेम्पोरल लोब के दरमियान से ये गुजरती है, ठीक है। आपको समझ आ रही है कि ये फ्रंटल और टेम्पोरल लोब के दरमियान से गुजरती है, यूँ गुजर के तो ये जो हमारी पूरी लेटरल supperolateral surface है उस यहाँ से निकलती है और पूरी supperolateral surface को सप्लाई कर देती है। तो यहाँ पे ये जो supperolateral surface बता रही हूँ तो मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से फ्रंटल और टेम्पोरल लोब के दरमियान से ये आर्टरी निकलती है और आके हमारी supperolateral surface को सप्लाई कर देती है, ठीक है। या ये बात को क्लियर होगी कि किस तरह से फ्रंटल और टेम्पोरल लोब के दरमियान से गुजर कर ये सप्लाई कर दी हमारी supperolateral surface को। अच्छा, तो हम यहाँ पे अब बताते हैं कि यहाँ पर अब वो लेटरल सरफेस पर आ गई है। यहाँ पर ये दो डिवीजन्स के अंदर डिवाइड हो जाती है। एक होती है इसकी अपर डिवीजन और दूसरी होती है इसकी लोअर डिवीजन, ठीक है। ये इसकी लोअर डिवीजन और ये होगी इसकी अपर डिवीजन। अब यहाँ पे अपर और लोअर डिवीजन में डिवाइड होने से पहले ये दो ब्रांचेस देती है। एक को हम बोलते हैं ऑर्बिटो फ्रंटल आर्टरी, जो कि हमारे ऑर्बिटो फ्रंटल कॉर्टेक्स को सप्लाई कर देती है। यहाँ पे ये ऑर्बिटो फ्रंटल आर्टरी होगी हमारी, और दूसरी ये देती है anterior temporal artery, जो कि टेम्पोरल लोब, ये यहाँ पे आपको टेम्पोरल लोब नजर आ रहा है, ठीक है। जो टेम्पोरल लोब की एंटीरियर सरफेस को सप्लाई करती है, यहाँ पे इधर भी जा रही होती है, ठीक है, दूसरी जगह पर इनके मीडियल सरफेस पर भी जा रही होती है। तो ये इसकी ब्रांचेज होगी। एक क्या होगी, मैं नेमिंग भी साथ साथ करती जाती हूँ। एक है मैं हमारी ऑर्बिटो फ्रंटल आर्टरी और दूसरी यहाँ पे है हमारी anterior temporal artery. Okay हो गया। उसके बाद आगे की तरफ जाके ये डिवाइड होगी अपर डिवीजन के अंदर एंड लोअर डिवीजन के अंदर। अब ये जो इसी अपर डिवीजन है ये मज़ीद दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाती है, ठीक है, दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड होगी। दो पार्ट्स मज़ीद फिर दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। आपको समझ आ रही है। पहले पहले अपर और लोअर डिवीजन में आई, जो अपर डिवीजन है दो पार्ट्स में डिवाइड हुई और हर पार्ट जो है मज़ीद दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो गया। अब ये जो हमारे पास टोटल चार पार्ट्स बन गए, इसकी हम नेमिंग कर लेते हैं। इसके अलावा ये जो हमारा दूसरे वाला पार्ट है ना, यहाँ से फिर एक और ब्रांच भी निकलती है, फिर हम उसके बाद में बात करेंगे। अभी फ़िलहाल हम इनके नाम देखना शुरू करते हैं। पहले जो ये वाली डिवीजन थी इसकी, ये जो पहला वाला है ना, इसको हम बोलते हैं प्री फ्रंटल आर्टरी, ठीक है। ये जिस तरह का रीजन है ना, बिल्कुल उसी तरह का आर्टरी का नेम होगा। ये प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स कॉर्टेक्स से सप्लाई कर रही है, तो ये होगी प्री फ्रंटल आर्टरी, ठीक है। ये हमारी क्या है, प्री फ्रंटल आर्टरी।
उसके बाद नेक्स्ट ये वाली जो है ये हमारी है प्री सेंट्रल आर्टरी, क्योंकि दरमियान में एक सेंट्रल सर्कस, आप सबको पता है कि फ्रंटल लोब और पैराइटल लोब को सप्लाई सेपरेट करने वाला सेंट्रल सर्कस होता है। तो ये सेंट्रल सर्कस से पहले है तो इसे हम बोलेंगे प्री सेंट्रल आर्टरी, ठीक है। ये होगी हमारे पास प्री सेंट्रल आर्टरी। उसके बाद ये वाली जो आर्टरी है ना बिल्कुल हमारे सेंट्रल सर्कस के ऊपर रन कर रही होती है, इस वजह से इस आर्टरी का नाम हमने लिख दिया है सेंट्रल आर्टरी, ठीक है। इस आर्टरी को हम क्या बोलेंगे, सेंट्रल आर्टरी। उसके बाद जी ये वाली जो ये हमारे सेंट्रल सर्कस के बाद है तो हम इसको बोलेंगे पोस्ट सेंट्रल आर्टरी, ठीक है। जिस तरह की जगह है उसी तरह का आर्टरी का नेम है। पहले प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स की तरफ थी तो प्री फ्रंटल, सेंट्रल सर्कस के आगे थी तो प्री सेंट्रल, सेंट्रल सर्कस के ऊपर थी तो सेंट्रल आर्टरी, सेंट्रल सर्कस के बाद है तो pre central, post central artery हो गई। उसके बाद लास्ट एंड फाइनल, क्योंकि हमारे पराइटल कॉर्टेक्स को सप्लाई करती है तो इस आर्टरी का नाम है हमारी पराइटल आर्टरी, ठीक है। ये पराइटल कॉर्टेक्स यहाँ पे आ गया तो इसका नाम है पराइटल आर्टरी। ये हमारी इस तरह से ये जो अपर डिवीजन थी ये कंप्लीट होगी। अब हम आ जाते हैं लोअर डिवीजन की तरफ। आपने थोड़ी सी ना ब्रांचेज वगैरह बना देनी है क्योंकि हमने इस पूरे रीजन को कवर करना है, तो आप इस तरह से ब्रांचेज वगैरह बना दीजिएगा। ठीक हो गया। चलो उसके बाद हम ये लोअर डिवीजन की तरफ आ जाते हैं। लोअर डिवीजन मेजरली जो है तीन डिवीजन्स देगी यहाँ पे, ठीक है। तीन डिवीजन्स कौन कौन सी, यहाँ पे देखिए एंटीरियर टेम्पोरल तो इसने सप्लाई कर दी, ये अब एक और ब्रांच देगी जिसको हम बोलेंगे मिडल टेम्पोरल, ठीक है। ये मिडल टेम्पोरल यहाँ पर आ गई। उसके बाद इससे पीछे हमारे पास आ जाएगी, क्योंकि ये टेम्पोरल और ऑक्सीपिटल का जंक्शन यहाँ पे हो रहा है तो वो जो सप्लाई करेगी उस रीजन को सप्लाई करेगी जो, उसे हम बोलेंगे टेम्पोरो ऑक्सीपिटल आर्टरी। तो ये हमारे पास आ गई टेम्पोरो ऑक्सीपिटल आर्टरी। और फाइनली एंड हो जाती है एंगुलर आर्टरी बनाकर, ठीक है। तो ये हमारी होगी एंगुलर आर्टरी। तो मैं नेमिंग यहाँ पे कर देती हूँ। ये है हमारी मिडिल टेम्पोरल आर्टरी, ये है हमारी टेम्पोरो ऑक्सीपिटल आर्टरी और लास्ट वाली है हमारी एंगुलर आर्टरी। तो इस तरह से ये जो है हमारी middle cerebral artery कंप्लीट हो गई है। थोड़ा आपने फैला देना है इसको यूँ करके ना, ये पूरा रीजन कवर होना चाहिए। चलो ये हो गया। ये अब जो supperolateral surface के मिडल मिडल में तो जो ये चीज़ सप्लाई कर देती है, बाकी इसके सुपीरियर और इन्फीरियर ये जो मार्जिन्स है ना, यहाँ पर कहाँ से ब्रांचेज आती हैं, ये तो यहाँ पे इस, ये यहाँ से एंटर हो गया, इसने इस सरफेस का सप्लाई यहाँ यहाँ तक कर दिया। लेकिन जो मैं आपको बताया था anterior cerebral artery, anterior cerebral artery किस तरह से थी, को बताया था कि anterior cerebral artery यूँ दरमियान से पास करी थी, ठीक है। दूसरे सेरिब्रल मैंने इसे हटा दिया क्योंकि मैंने इस हाथ को यूज़ करना था। तो यहाँ पे anterior cerebral artery जब ऐसे चल रही होती है तो यहाँ से ये कर्व होती है और ऊपर की तरफ यूँ आके सप्लाई करती है, ठीक है, यूँ आके सप्लाई करती है। तो यहाँ पे anterior cerebral artery यहाँ पर जब आएगी तो ना सिर्फ वो यहाँ पर ऐसे सप्लाई करेगी बल्कि यहाँ से कुछ ब्रांचेस भेजेगी जो कि इस सरफेस को भी सप्लाई करेंगी। तो आपको समझ आ रही है कि anterior cerebral artery जो यहाँ से ऐसे कर्व की थी वो कुछ ब्रांचेस यहाँ पर भी देगी जो कि ये जो supperolateral सरफेस है इसके सुपीरियर सुपीरियर मार्जिन को यूँ सप्लाई करती है, ठीक हो गया। इसके अलावा जो posterior cerebral artery यहाँ पर पोस्टीरियरली रन करके वो इस वाले रीजन को, हमारे पूरे ऑक्सीपिटल रीजन को सप्लाई कर रही थी, ये भी कुछ ब्रांचेस देगी जो कि यहाँ पे इंफीरियर सरफेस को, यानी कि हमारे जो टेम्पोरल लोब है उसको सप्लाई करेगी। तो यहाँ पे middle cerebral artery इतने रीजन को तो सप्लाई कर देगी, बल्कि ऊपर से क्या आएगी हमारे पास, किसकी ब्रांचेज मैंने बताई थी anterior cerebral artery, कुछ ब्रांचेज आएंगी जो कि मैं आपको यहाँ पे आपको दिखाऊंगी, ठीक है। इसको कंप्लीट करने के लिए मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो इतने वाले रीजन पर ये anterior cerebral artery और ये जो पोस्टीरियर वाला रीजन है यहाँ पे posterior cerebral artery की यूँ पीछे से यूँ, जैसे अगर मैं यूँ शो कर दूँ कि यहाँ से ब्रांचेस ऐसे करके ना कर्व करके आ रही हैं, ठीक है, यूँ बना दें अगर हम तो, ठीक है, इस तरह से मैं समझ आ रहा है। और बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पे posterior cerebral artery की ब्रांचेज आएंगी जो कि इस वाले रीजन को सप्लाई करेंगी। अगर मैं यहाँ पर कलरिंग कर दूँ कि जो हमारे जिस रीजन को middle cerebral artery supply कर रही है तो वो इतना सा रीजन है, ठीक है। ये वाला रीजन जो है हमारा कौन सप्लाई कर रही है, middle cerebral artery. ये हमारा कलर हो गया, ये middle cerebral artery supply कर रही है, इसको मैंने रेड कलर दे दिया middle cerebral artery वाले को। और जो ये वाला रीजन है जो कि यहाँ तक है, इस वाले रीजन को सप्लाई कर रही है हमारी anterior cerebral artery, ठीक है। इसको मैंने ब्लू कलर से कर दिया। और जो ये वाला रीजन है हमारा, इसको मैं ऑरेंज से कर रही हूँ और इसको सप्लाई कर रही है हमारी posterior cerebral artery, ठीक हो गया। तो ये हमारी supperolateral सरफेस कंप्लीट हो गई है। उसके बाद हम मूव ऑन मूव ऑन करने लगे हैं हमारी मीडियल सरफेस जो कि मैंने इस जगह से शो की थी। तो यहाँ पे मैंने किस तरह से बताया था कि anterior cerebral artery यूँ ऐसे कर्व करके ऊपर की तरफ आके सप्लाई करेगी, तो यहाँ पे भी आपको एक कर्व नज़र आएगा anterior cerebral artery का। ये चीज़ दिखाने से पहले मैं कुछ अगर मीडियल सरफेस को ड्रॉ ही किया है तो कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हम देख लेते हैं जो कि बाद में हमारे काम आएंगे, ठीक है। जब मैं आपको कॉर्पस कैलोसम कराऊंगी तो उसके रिलेशंस होंगे तो वहाँ पे हमारी चीज़ें बहुत काम आएंगी। तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये मीडियल सरफेस है, ये दरमियान में हमें कमीशन नज़र आ रहा है जो कि कॉर्पस कैलोसम, जिसने यूनाइट किया हुआ है लेफ्ट और कनेक्ट किया हुआ है एक किस्म का right and left cerebral hemisphere को।
ठीक है, तो ये कॉर्पस कैलोसम नज़र आया है। ये एक्चुअली आपको पता है कि जो हमारे हमारा ब्रेन है पूरा सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, वहाँ पे कैविटीज़ होती हैं हर जगह पर, ठीक है। जैसे हमारी इस सेरेब्रल हेमिस्फीयर की कैविटीज़ हैं, लेटरल वेंट्रिकल जो दरमियान में, अगर हम ये टेलेंसेफलॉन कहूँ, टेलेंसेफलॉन की हमारे पास लेटरल वेंट्रिकल, डायनसेफलॉन की थर्ड वेंट्रिकल, इस तरह से नीचे मिड ब्रेन के अंदर अगर जाएं तो वहाँ सेरिब्रल इक्विडक्ट है और नीचे वो कंटिन्यूस हो जाती है मेडुला और पॉन्स के अंदर फोर्थ वेंट्रिकल के अंदर। तो ये आपको एक आइडिया पता है कि लेटरल वेंट्रिकल कनेक्टेड होते हैं थर्ड वेंट्रिकल के साथ, थर्ड वेंट्रिकल फिर सेरिब्रल इक्विडक्ट और वो आगे कंटिन्यूस हो जाते हैं फोर्थ वेंट्रिकल में, और फोर्थ वेंट्रिकल हमारी जो स्पाइनल कैनाल है दरमियान में स्पाइनल कॉर्ड के, उसमें कंटिन्यूस हो जाती है। तो ये एक सिस्टम होता है। तो एक्चुअली बताने का मकसद यहाँ पर ये था कि ये वाला जो रीजन है ना, यहाँ पर इस वाले रीजन पर हमारे पास लेटरल वेंट्रिकल पड़ा होगा, ठीक है। ये वाला रीजन जिस पर मैं पेंसिल फेर रही हूँ, इस वाले रीजन पर जो है लेटरल वेंट्रिकल पड़ा होगा, इसको इनक्लोज के ऊपर से कॉर्पस कैलोसम ने, ठीक है। और इसको एक पतली सी, जैसे झिल्ली बोलते हैं, पतली सी लेयर होती है ये वाली रीजन जिसको हम बोलते हैं सेप्टम पेलुसिडम। इसने लेटरल वेंट्रिकल को ऐसे मीडियल सरफेस से इनक्लोज किया हुआ है। जैसे अगर ये लेटरल वेंट्रिकल है तो इसके ऊपर ये पतली सी झिल्ली पड़ी जिसको हम बोलते हैं सेप्टम पेलुसिडम, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कॉर्पस कैलोसम। मैं आपको इसकी लेबलिंग भी कर देती हूँ कि बाद में भी हमने चीज़ें देखनी है तो अभी से देख लेते हैं, ये वाइवा के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉडल्स पर हमें देखनी पड़ेगी। ये पहले क्या है कॉर्पस कैलोसम जो कि कमीशर है, ठीक है, ये वाला कॉर्पस कैलोसम, ये वाली चीज़ है सेप्टम पेलूसिडम। उसके बाद ये चीज़ है फॉर्निक्स, ठीक है। फॉर्निक्स यहाँ पे एक्चुअली क्या होता है, ग्रे मैटर का एक बंडल सा होता है जो कि पैरा हिप्पोकैम्पल गैरस से निकल रहा होता है। तो ये हमारा है फॉर्निक्स, ग्रे मैटर नहीं सॉरी, ये होता है वाइट मैटर, ये ट्रैक्ट होता है, ठीक है, जो कि मैमिलरी बॉडी के अंदर जाके ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये फॉर्निक्स वाइट मैटर का ट्रैक्ट है। उसके बाद नीचे हमें ये थर्ड वेंट्रिकल का कोराइडल प्लेक्सस नज़र आ रहा है। तो ये हमारा क्या है, कोराइडल प्लेक्सस, जो कि जिसने हमारा सी एस एफ बनाना होता है। अगर आपको अभी फ़िलहाल ये चीज़ें समझ नहीं आ रही तो ज़रूरी नहीं है, मैंने सिर्फ क्योंकि चीज़ें यहाँ ड्रॉ की हुई हैं तो चाह रही हूँ कि आपको समझ आ जाए। अगर नहीं हो रही तो हम बाद में इसको दोबारा से करेंगे। यह है कोराइडल प्लेक्सस। उसके बाद ये जो पीछे हमें नज़र आ रहा है ये तो हमारा कमीशर हो गया जिसने राइट और लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फीयर को कनेक्ट किया हुआ है, लेकिन ये पूरा पोस्टीरियर सरफेस को कनेक्ट नहीं कर पा रहा। तो यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए हमारे पास है हैबिन्यूलर कमीशर, ठीक है। ये जो छोटा सा आपको नज़र आ रहा है ना, ये वाली चीज़ जिसने इसको कनेक्ट किया हुआ है यहाँ पे पाइनियल ग्लैंड के साथ, ये पाइनियल ग्लैंड है। तो ये वाले कमीशर को हम बोलते हैं पाइनियल कमीश हैबिन्यूलर कमीशर। ये हमारे पास है पाइनियल ग्लैंड, और ये आगे जो कमीशर नज़र आ रहा है इसको हम बोलते हैं पोस्टीरियर कमीशर, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने यहाँ पे ड्रॉ की हुई हैं। हैबिन्यूलर कमीशर, यहाँ पे आपको कमीशर से पता चल रहे हैं, ये एक कमीशर हुआ कॉर्पस कैलोसम, फिर हैबिन्यूलर कमीशर, और ये हमारे पास एंटीरियर कमीशर। अब जो हम अपनी एक्चुअल चीज़ की तरफ आते हैं जो कि हमारी ब्लड सप्लाई है, बगैर ताख़ीर किए।
तो कैसे मैंने बताया था कि यहाँ पे anterior cerebral artery है जो कि यूँ कर्व करके कॉर्पस कैलोसम के ऊपर से रन करती है। तो यहाँ पे ये जब anterior cerebral artery आई तो आगे की तरफ ये उसने कर्व करना होता है। जब ये कर्व करती है तो ये दो ब्रांचेस के अंदर डिवाइड हो जाती है। एक वो जो कॉर्पस कैलोसम को यूँ इंसर्कल कर रही है, इसको हम बोलते हैं पेरी कलोसल ब्रांच, क्योंकि इसने कॉर्पस कैलोसम को इंसर्कल किया हुआ है ना, तो उसको हम बोलेंगे पेरी कलोसल। और एक होती है जो कि इसके ऊपर रन कर रही होती है, इसको हम बोलते हैं कैलोसो मार्जिनल ब्रांच। ठीक है, दो डिवीजन्स के अंदर डिवाइड होगी, एक पेरिकलोसल एक कलोसो मार्जिनल ब्रांच। इनको अभी हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। पहले जो है ना मैं बता दूं कि इसकी ये इनमें डिवाइड होने से पहले एक और ब्रांच भी देती है जिसको हम बोलते हैं ऑर्बिटो फ्रंटल आर्टरी। ठीक है, ऑर्बिटो फ्रंटल एक मिडल सेरिब्रल की भी थी जिसने वही फ्रंटल कॉर्टेक्स को ऑर्बिटो फ्रंटल कॉर्टेक्स अप्लाई किया था, एक इसकी ब्रांच भी होती है। ये हमारे पास सबसे पहली ब्रांच क्या आ गई, ऑर्बिटो फ्रंटल आर्टरी। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, ये जो इधर कलोसल ब्रांच जा रही है, पेरिकलोसल ब्रांच, सॉरी कौन सी ब्रांच है, पेरिकलोसल आर्टरी। ठीक है, या फिर इसे हम पेरिकलोसल आर्टरी, तो ये पेरिकलोसल आर्टरी जो है पहले हम इसको डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन सी ब्रांचेस देती है। एक तो ये कलोसल ब्रांचेस देगी यूँ, ठीक है, तो जब हम कॉर्पस कैलोसम पढ़ेंगे तो वहाँ पे हमें ब्लड सप्लाई ऑलरेडी इसकी पता होगी कि किस तरह से ये जो anterior cerebral artery है इसकी ब्रांच होती है पेरिकलोसल, जो कि इसको इसके मोस्ट ऑफ द पार्ट को सप्लाई कर देती है। तो पहले इसने दे दी पेरिकलोसल आर्टरी। उसके बाद ये आपको एक बात बता दूं कि ये जो ऑक्सीपिटल लोब होता है इसमें इस रीजन को हम बोलते हैं क्यूनियस वाला रीजन। ठीक है, ऑक्सीपिटल लोब में रीजन होते हैं, एक लोब होता है इसको हम बोलते हैं क्यूनियस। ठीक है, अब क्यूनियस से क्योंकि ये ये वाली जो ब्रांच जा रही है ये पहले वाले रीजन को सप्लाई कर रही है, इस वजह से हम इस आर्टरी को बोलेंगे प्री क्यूनियस आर्टरी। ठीक है, तो इसने दो ब्रांचेस दे दी, कैलोसल ब्रांच, ठीक है, पेरिकलोसल किस में कितने में डिवाइड हुई, एक इसने ब्रांच दे दी कैलोसल ब्रांच और दूसरी इसने ब्रांच दे दी प्री क्यूनियस। ठीक है, तो ये हमारी क्या होगी, प्री क्यूनियस होगी। उसके बाद हम देखते हैं ये वाली को जिसको हमने बोला था कैलोसो मार्जिनल ब्रांच। ठीक है, कैलोसो मार्जिनल आर्टरी या ब्रांच जो भी आप बोलें, कैलोसो मार्जिनल। तो अब कैलोसो मार्जिनल यहाँ पे किस तरह से ब्रांचेज देती है, सबसे पहले तो ये फ्रंटल पोल पर है तो यहाँ पे पोलर फ्रंटल आर्टरी देगी, तो ये इसकी आ गई पोलर फ्रंटल आर्टरी। ठीक है, पोलर फ्रंटल आर्टरी। उसके बाद ये यहाँ पर जब ये इस वाले रीजन पर पहुँचती है, ये भी पूरा हमारा फ्रंटल लोब ही है, तो फ्रंटल लोब के अंदर ये तीन ब्रांचेज देती है, क्योंकि ये फ्रंटल लोब की मीडियल सरफेस, आप ज़ाहिर हमने मीडियल सरफेस से ड्रॉ की है, तो यहाँ पे ये मीडियल फ्रंटल ब्रांचेज देती है, वो भी कौन सी, anterior medial frontal, intermediate medial frontal and posterior medial frontal, ठीक है। ये तीन इसने यहाँ पे ब्रांच दी, कौन सी? मीडियल फ्रंटल, और वो भी कौन सी? Anterior medial frontal, intermediate medial frontal and posterior medial frontal. तो यहाँ पे ये आपको ब्रांचेस नज़र आ रही हैं, anterior, intermediate and posterior medial frontal branches, और ये सारी किसकी ब्रांच है? कलोसो मार्जिनल की। उसके बाद फाइनली ये अपनी एक लास्ट ब्रांच देती है। लास्ट ब्रांच तो नहीं कह सकते क्योंकि इसने एक और छोटी सी बिल्कुल ब्रांच देनी होती है, एक बड़ी ब्रांच जो फाइनल फाइनल दी है उसका नाम है पैरा सेंट्रल आर्टरी, क्योंकि यहाँ पे सेंट्रल सल्कस होता है तो उस उसके बिल्कुल साथ है, वैसे इसको हम बोलेंगे पैरा सेंट्रल आर्टरी, ठीक है, पैरा सेंट्रल आर्टरी। तो ये आर्टरी हमारी कौन सी होगी? पैरा सेंट्रल आर्टरी, क्योंकि सेंट्रल सर्कस के बिल्कुल पहले। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, ये एक छोटी सी ब्रांच देती है जो कि हमारे सिंगुलेट गायरस को सप्लाई करती है, इसको हम बोलते हैं सिंगुलेट ब्रांच, ठीक है। आपको जो मैंने सल्काई वाली वीडियो मैंने बनाई थी उसके अंदर मैंने बताया था कि यहाँ पे कॉर्पस कैलोसम और कॉर्पस कैलोसम के ऊपर एक सल्कस होता है जो कि इन दोनों के दरमियान जो गायरस होगा उसको हम बोलेंगे सिंगुलेट गायरस। तो क्योंकि इस वाले रीजन को इस गायरस को सप्लाई करिए इसलिए हम इसका नाम क्या रखेंगे? सिंगुलेट आर्टरी। तो ये चीज़ होगी हमारी anterior cerebral artery complete हो गया। अब हम जाते हैं posterior cerebral artery की तरफ। तो posterior cerebral artery बहुत सिंपल है। तो जब यहाँ पर बात करी थी कि posterior cerebral artery आती है तो ये दो डिवीजन में डिवाइड होती है, ठीक है। ये इन्फीरियर सरफेस थी, ठीक है, ये वाली इन्फीरियर सरफेस यहाँ पर ड्रॉ की हुई है। तो इन्फीरियर सरफेस पर जब ये रन कर रही होती है ना, तो एक ये मीडियल ब्रांच देती है जो कि मीडियल की तरफ होती है यहाँ पर, ठीक है। अगर यहाँ पर रन कर रही है, अगर मैं सपोज करूँ कि ये यहाँ पे रन कर रही है इस तरह से, तो एक यहाँ पे ब्रांच देगी जो कि मीडियल की तरफ होती है और एक ब्रांच देगी जो कि लेटरल की तरफ होती है। तो दो ब्रांचेज ये देती है, एक एक को हम बोलते हैं इसकी मीडियल ब्रांच जो कि मीडियल की तरफ रन करेगी, और दूसरी इसकी होती है लेटरल ब्रांच जो कि लेटरल की तरफ रन करेगी। सबसे पहले जो हम है लेटरल ब्रांचेस को देख लेते हैं, ठीक है। ये हमारी लेटरल की तरफ है। एक्चुअली ये यूँ सरफेस है ना, उसको थोड़ा ऐसा करके दिखाया हुआ है, सीधा करके दिखाया हुआ है, एक्चुअली तो यूँ सरफेस है, तो एक मीडियल और एक लेटरल। ये हमारी लेटरल ब्रांच है। लेटरल ब्रांच क्या करती है, पहले तो टेम्पोरल ब्रांचेस देगी ये, जिसको हम बोलेंगे एंटीरियर, पोस्टीरियर, इंटरमीडिएट। सिंपली हम इसको टेम्पोरल ब्रांचेस देंगे। यहाँ पे कुछ ना टेम्पोरल ब्रांचेस दे देती है, इसको स्पेसिफिक नेम देने की ज़रूरत नहीं है। टेम्पोरल ब्रांच और दूसरी देती है क्योंकि वो ऑक्सीपिटल लोब की तरफ जा रही है, थोड़ा सा ऑक्सीपिटल लोब को भी सप्लाई करती है और थोड़ा टेम्पोरल लोब को भी सप्लाई करती है, तो इसको हम बोलेंगे ऑक्सीपिटल टेम्पोरल आर्टरी। ये हमारी कौन सी है, टेम्पोरल आर्टरीज, ये तीनों। और ये वाली है हमारी ऑक्सीपिटो टेम्पोरल आर्टरी, ठीक है, ऑक्सीपिटो टेम्पोरल आर्टरी। उसके बाद ये हमारी ये लेटरल ब्रांच ख़त्म होगी। अब हमारी है मीडियल ब्रांच शुरू। मीडियल ब्रांच क्या करती है, एक ये दो ब्रांचेस के अंदर डिवाइड होती है। एक जो है बिल्कुल कैलकराइन सल्कस के ऊपर रन कर रही होती है। कैलकराइन सल्कस आपको पता है कि जो टेम्पोरल लोब और ऑक्सीपिटल लोब को सेपरेट करता है, यूँ एक डीप सा सल्कस होता है जो कि यहाँ पर टेम्पोरल लोब, इस तरफ ऑक्सीपिटल लोब और ऊपर से फ्रंटल लोब को भी, जो कि पराइटल लोब है, सॉरी पराइटल लोब को ही सेपरेट कर रहा होता है टेम्पोरल लोब से। तो एक कैलकराइन सल्कस होता है, ये बिल्कुल जो है कैलकराइन सल्कस के ऊपर रन कर रही होती है, तो इसमें हम बोलते हैं कैलकराइन ब्रांच, ठीक है, ये हमारी कैलकराइन ब्रांच है। और दूसरी जो है, क्योंकि ये कैलकराइन सल्कस से ऊपर है तो ये सप्लाई कर देती है हमारे पराइटल लोब को और साथ में कुछ ऑक्सीपिटल लोब को, ठीक है, ये पोस्टीरियरली ऑक्सीपिटल लोब और ऊपर पराइटल लोब को, तो इस ब्रांच को हम बोलेंगे पराइटो ऑक्सीपिटल आर्टरी, ठीक है। तो आपको समझ आ गई, इसमें मीडियल और लेटरल ब्रांच में डिवाइड हुई थी। जो मीडियल इसकी जो लेटरल ब्रांच है वो टेम्पोरल ब्रांचेस देती है और ऑक्सीपिटल टेम्पोरल ब्रांचेस देती है, और जो इसकी लेटरल ब्रांच होती है वो एक कैलकराइन ब्रांच देती है जो कैलकराइन सल्कस के ऊपर रन कर रही होती है, और दूसरी पराइटो ऑक्सीपिटल ब्रांच देती है। तो यहाँ पर जो है हमारी BLOOD SUPPLY OF BRAIN ख़त्म होती है। होप आपको समझ आया हो। अगर आपको मेरी videos पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया। videos को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सबसे सब ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। Thank you so much.